सद्गुरु श्री ब्रम्भ चैतन्य महाराज गोंदो लेकर इनका प्रवचन छे जन्वरी नाम और रूप का संबंध क्या नामस्मरन करते समय रूप का ध्यान अवश्चक है? वस्तु तह नाम और रूप दोनों भिन्न है ही नहीं किन्तु नाम रूप के पहले भी होता है और बाद में भी रहता है नाम रूप को व्याप्त करके रहता है वालमिकी ने राम जन्म के पहले रामायन लिखी राम ने उसके बाद जन्म लिया और रामायन में जैसा राम का वर्णन किया गया था वैसा आचरण करके दिखाया मतलब ये हुआ कि रूप के अस्तित्व के पहले नाम था और रूप के मिटने के बाद भी आज नाम बचा है देश काला तीत जो बात निरंतर टिक्टी है वो ही सत्य है प्रत्यक्ष में अनेक रूप बने और उनका विलय भी हुआ लेकिन उनका नाम शेश है मतलब नाम देश काल की सीमा के परे होता है तातपरिय रूप की अपेक्षा वो अधिक सत्य होता है अधिक शाश्वत होता है जो सत्य होता है वो श्रेश्ठ होता ही है अर्थात नामस्मरण करना प्रधान ध्यय है। नामस्मरण करते समय यदि अनायास रूप का भी ध्यान रहा तो अच्छा ही है। किन्तो यदि रूप का ध्यान न रहा तो भी नामस्मरण करते समय रूप का स्मरण सूक्ष्म मात्रा में होता ही है। मान लो कि किसी ग्रहस्थ के घर कोई नौकर है और उसका नाम राम है वो ग्रहस्थ राम नाम जब रहा हो लेकिन उसका ध्यान राम के रूप की ओर नहीं है चिन्तन किसी और बात का ही चल रहा हो ऐसे क्षण को उससे किसी ने पूछा कि तुम किसका स्मरण कर रहे हो तो ग्रहस्थ ततकाल उत्तर देगा राम का ही स्मरण कर रहा हूँ उत्तर देते समय उसके मन में दशरत पुत्र राम ही होगा ना कि घर का नौकर राम मतलब ये हुआ कि नामस्मरण करते समय सूक्ष्म मातरा में रूप का ध्यान जागरत रहता ही है इसलिए रूप का साक्षातकार हो या ना हो नामस्मरण बंद नहीं करना चाहिए उसे प्रयत्न पूरवक अखंड रूप से जारी रखना चाहिए, सारा सार इसी में है यदि किसी व्यक्ती का और हमारा पूर्वपरिचे है, तो हमारे सामने पहले उसका रूप आता है और बाद में नाम आता है किन्तु हमसे वह व्यक्ति पूर्व परिचित नहीं होगा और हमने उसे पहले देखा नहीं होगा तो हमारे ध्यान में केवल उसका नाम ही आता है वर्तमान स्थिती में हमारा भगवान से परिचय नहीं है और नहीं उसके रूप को हम जानते हैं किन्तु हम उसका नामस्मरण जरूर कर सकते हैं आज भी हमें नाम स्मरण करते समय उसका स्मरण है ही, हमारा ये अनुभव भी है, किन्तु भगवान का रूप भी हमें निश्चित रूप से क्या ग्यात है? एक राम काला है, तो एक राम गोरा है, एक छोटा है, तो एक बड़ा है, किन्तु सभी रूप राम के ही होते हैं, भगवान तो स्वयम अरूप है, मतलब जो रूप हम भगवान को देते हैं, वही उसका रूप होता है, अतह किसी भी रूप में हम उसका ध्यान करेंगे, तो भ नाम स्मरंड से ही भगवान के अनन्त रूप निर्माण होते हैं और अन्त में उसी में विलीन होते हैं फल तह भगवत नाम श्रेष्ठ हैं अखंड मात्रा में उसका स्मरंड करू और प्रसन्न रहो दान में श्रेष्ठ दान अन्न दान उपासना में श्रेष्ठ उपासना सगुण उपासना और साधन में श्रेष्ठ साधन नाम स्मरंड जान की जीवन स्मरंड जय जय राम